देखिए, Bihar में सिपाही भर्ती परीक्षा पांचवें चरण में आयोजित की गई थी। आपको बता दें कि इस परीक्षा की जो पहले चरण की परीक्षा थी वो 7 अगस्त से शुरू हुई थी और पांच चरण में ये परीक्षा चली और कल यानी 25 तारीख को रविवार को इस परीक्षा का आखिरी चरण था और आखिरी चरण वाले दिन इस परीक्षा से जुड़ी ऐसी ऐसी खबरें सामने आई हैं जिसको सुनने के बाद आपको लगेगा कि आखिर Bihar में आयोजित होने वाले इस तरीके की परीक्षाओं में ऐसी गड़बड़ी क्यों होती है। दरअसल आपको बता दें कि Bihar में सिपाही भर्ती परीक्षा के अंतिम चरण यानी पांचवें चरण के दिन एक ऐसी खबर सामने आई कि Bihar के पटना में एक सेंटर पर इस परीक्षा के दौरान एक अभ्यर्थी जो है वो OMR शीट का कार्बन कॉपी लेकर भाग जाता है। आपको बता दें कि इस पूरे मामले में चार अभ्यर्थियों को गिरफ्तार किया गया है। अब क्या है पूरा मामला, आगे की वीडियो में विस्तार से हम जानेंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे और आप देख रहे हैं Sach Talks. Bihar पुलिस सिपाही बहाली की लिखित परीक्षा के पांचवें चरण में रविवार को कदाचार के आरोप में अलग अलग केंद्रों से छह अभ्यर्थियों को गिरफ्तार किया गया, जबकि सात पर प्राथमिकी दर्ज की गई। आरा शहर के एसबी प्लस टू विद्यालय केंद्र से एक अभ्यर्थी को गिरफ्तार किया गया। उसकी गिरफ्तारी के बाद पुलिस की जांच में विद्यालय प्रबंधन के दो कर्मी भी संदेह के घेरे में आ गए। विद्यालय के लिपिक संतोष कुमार को भी पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है, जबकि उस परीक्षा केंद्र में तैनात वीक्षक अमित कुमार फरार हो गया। उसकी गिरफ्तारी के लिए पुलिस छापेमारी कर रही है। जिले के पसौर गांव का निवासी लिपिक Bihar माध्यमिक शिक्षक संघ का जिला सचिव भी है। वीक्षक व लिपिक पर स्मार्टफोन लेकर परीक्षा हॉल में जाने का आरोप है। पुलिस ने दोनों पर प्राथमिकी दर्ज करने के बाद आगे की कार्रवाई तेज कर दी है। बताते चले कि सिपाही बहाली की लिखित परीक्षा के पांचवें चरण में रविवार को पटना में OMR शीट की कार्बन कॉपी लेकर भागने के मामले में चार पर एफआईआर दर्ज की गई। Bihar शरीफ के पीसीपी इंटर कॉलेज के पास ब्लूटूथ डिवाइस के साथ एक परीक्षार्थी को पकड़ा गया है, जो नवादा जिले का है। बेगूसराय के बीपी इंटर स्कूल से एक फर्जी परीक्षार्थी को पकड़ा गया। वह लखीसराय की परीक्षार्थी रंजीत कुमार की जगह परीक्षा देने के लिए आया हुआ था। औरंगाबाद में प्रश्न पत्र लेकर भागने के आरोप में दो और मधेपुरा में एक एफआईआर दर्ज की गई है। इधर भोजपुर, पूर्णिया, सहरसा, भागलपुर में एक एक अभ्यर्थी को गिरफ्तार किया गया है। भागलपुर में एक को ब्लूटूथ तथा बेगूसराय, पूर्णिया और सहरसा में दूसरे के स्थान पर परीक्षा देने के आरोप में अभ्यर्थी गिरफ्तार हुए हैं। गया कॉलेज में रविवार को शॉर्ट सर्किट से आग लगने से सिपाही भर्ती के पांचवें चरण की परीक्षा के दिन परीक्षा देने आए परीक्षार्थियों के बीच कुछ देर के लिए अफरा तफरी मच गई। हालांकि किसी तरह की अप्रिय घटना नहीं घटी। सीसीटीवी के तारों से लगी आग के कारण परीक्षा देने आए परीक्षार्थी परेशान हुए।
आपको बता दें कि आरा के एएसपी परिचय कुमार ने बताया कि वीक्षक के हाथ में ही मोबाइल देखा गया था। मजिस्ट्रेट पहुंचे तब तक लिपिक को मोबाइल पकड़ाकर वीक्षक फरार हो गया। लिपिक के पॉकेट से मोबाइल पकड़ा गया। एसपी ने बताया कि पूरे मामले की जांच की जा रही है। इस षड्यंत्र में और कौन-कौन शामिल है इसकी जांच की जा रही है। आरा में तीन केंद्रों से छह अभ्यर्थी कदाचार के आरोप में निष्कासित कर दिए गए हैं। उन पर प्राथमिकी भी दर्ज की गई है। आप समझिए कि Bihar में कोई भी परीक्षा आराम से हो जाए, शांति से हो जाए, ऐसा कभी संभव ही नहीं होता है। और ठीक ऐसा ही हुआ है Bihar में सिपाही भर्ती परीक्षा के पांचवें चरण यानी अंतिम चरण के दौरान कई सारे अभ्यर्थियों पर एफआईआर दर्ज किए गए हैं। किसी पर कुछ आरोप है, किसी पर कुछ आरोप है। तो एक अभ्यर्थी को लेकर कहा जा रहा है कि उसने OMR शीट की कार्बन कॉपी ही लेकर वो फरार हो गया है। बाकी आप क्या कहिएगा, Bihar की इस स्थिति पर क्या कहिएगा, अपनी राय बताइएगा। वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं नए वीडियो में। आप देख रहे थे Sach Talks, मैं थी आपके साथ डॉली पांडे। धन्यवाद।